Hello everyone, welcome back to my channel Maa Beti easy recipe. So guys, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वड़े की रेसिपी। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और करारे क्रिस्पी और एकदम ही आसान तरीके से बनते हैं ये वड़े और बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। बहुत ही ईजी मेथड है, वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। वीडियो पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। आप इसका टेक्सचर भी देख सकते हो कितना ज़्यादा टेम्पटिंग सा और एकदम ही टेस्टी सा आया है। तो वीडियो को शुरू करते हैं अब। तो उसके लिए यहाँ मैंने ले लिया है पोहा, कहीं कहीं इसे चिवड़ा भी बोलते हैं, मेरे यहाँ चिवड़ा बोला जाता है। और ये मैंने मोटा वाला पोहा लिया है, आप चाहो तो पतला वाला भी पोहा ले सकते हो। और उसके बाद इस पोहे को मैंने एक गहरे बर्तन में डाल दिया है। अब गहरे बर्तन में, जिस गहरे बर्तन में मैंने पोहा डाला था उसी में मैं इसमें पानी डाल दूंगी और दो से तीन पानी से अच्छी तरीके से वॉश कर देना इसे हाथ से मसल के, जिससे कि जो इसका मिट्टी है ना, ऊपर का गंदगी, वो निकल जाएगा। अभी गंदा वाला पानी मैंने फेंक दिया है और दोबारा से मैंने इसमें पानी डाल के इसे धुल लिया है अच्छी तरीके से। और मैंने धुल लिया थोड़ा सा, इसमें नीचे जो पानी आप देख सकते हैं उसे मुझे नहीं फेंकना है। और इसे मैं ढक के रख दूंगी दस मिनट तक के लिए रेस्ट के लिए। इसे हम करते हैं साइड में, आगे की प्रोसेस देखते हैं क्या करना है। तो अब मैंने लिया यहाँ उबले हुए आलू चार, दो प्याज, साबुत लाल मिर्च, इसे मैं कट करके डालूंगी। और ये है मेरी काली मिर्च जिसे मैं कूट लेती हूँ फटाफट से। और ये है मेरी हरी मिर्च जिसे मैं कट कर लूँगी। एकदम छोटे छोटे मिर्च आपको कट करनी है। हरी मिर्च मैं कट कर रही हूँ और अब मैं कट कर ले रही हूँ अपनी लाल मिर्च को, साबुत लाल मिर्च को। ये आज मैं नाश्ता एकदम स्पाइसी सा बना रही हूँ। अगर मेहमान भी आ जाएँ तो भी आप उन्हें बना के खिला सकते हैं, वो एकदम खुश हो जाएंगे। और फिर इसमें मैं डाल दूँगी बारीक कटा प्याज। मैंने प्याज को भी फटाफट से बारीक कट कर लूँगी, मोटा नहीं कट करना, एकदम बारीक कट करना है। और उसके बाद यहाँ मैंने ले लिया है ग्रेटर। अपने उबले हुए आलू को फटाफट से इसमें ग्रेट कर लूँगी। आप चाहें तो हाथ की सहायता से मैश भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ ग्रेट कर रही हूँ अपने आलूओं को। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये एकदम ही मस्त सा नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। इसे फटाफट से मैंने अपने सारे आलूओं को ग्रेट भी कर लिया है। आइए अब अपने हाल देख लेते हैं, अपने पोहे का हाल। तो 10 मिनट के बाद अपने पोहे को देखते हैं।
और अब आप देख सकते हो पोहा इतने अच्छे तरीके से फूल चुका है, अपने हाथ से एकदम मैश कर रही हूँ तो एकदम ही बाइंड हो जा रहा है। और बस इस स्टेज पे इसमें मैं कुछ कुछ सामग्रियाँ ऐड कर दूँगी। अपना डालना है मुझे इसमें बारीक कटा प्याज। प्याज पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, अदरवाइज़ डाल भी सकते हो। देन इसमें मैं इसमें ऐड करूँगी अपने ग्रेट किए हुए आलू को। और फिर इसमें मैंने अपनी हरी मिर्च को ऐड कर दिया है। और अब अपनी कटी हुई लाल मिर्च को ऐड कर दिया है। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च डालिएगा। और फिर इसमें डाल दिया मैंने कुटा हुआ काली मिर्च, भुना हुआ जीरा पाउडर इसमें डाला है। आप चाहो तो खड़ा जीरा भी डाल सकते हो। कलर चेंज करने के लिए थोड़ा सा डाला इसमें हल्दी। और फिर इसमें डाला मैंने स्वाद अनुसार नमक। गाइस आप देख सकते हो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में इतना अच्छा हमारा टेस्टी सा वड़ा करारा सा वड़ा तैयार हो जाएगा। बच्चे खा के भी खुश हो जाएँगे, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनता है, टेस्टी भी बहुत ही ज़्यादा लगता है। अब हाथ की सहायता से मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी। एकदम जैसे आटा गूंथते हैं वैसे ही मुझे इसे बाइंड कर लेना है डो के फॉर्म में। अब इसे मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालूँगी और अब इसे मुझे इसे फटाफट से गूंथना शुरू करना है। अब आप देख सकते हो मैं इसका एक बॉल बनाया, एकदम से एक टूट गया तो हमारा ही परफेक्ट डो नहीं तैयार हुआ। थोड़ा सा पानी और मैं इसमें डालूँगी। टोटल गाइस मेरा इसमें आधा कप पानी लगा है। अब आप देख सकते हो मैं इसे बाइंड कर रही हूँ, सर्कल बना रही हूँ और इसमें एक होल करूँगी तो बिल्कुल भी नहीं टूटेगा फटेगा। आप देख सकते हो बिल्कुल भी नहीं टूट रहा है, फट रहा है। तो ये हमारा परफेक्ट आटा बन चुका है, डो बन चुका है। तो मैंने इसमें टोटल उस कप से आधा कप पानी डाला था। आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं। और अब मुझे इसे 10 मिनट तक के लिए ढक के रखना है, जिससे कि पोहा थोड़ा और सेट हो जाए। अब 10 मिनट के बाद फटाफट से आइए हम अपने वड़े को बना लेते हैं। हाथ में तेल लगा लेंगे जिससे कि चिकना रहे। और एक एक लोई लेकर ऐसे आपको बॉल बनाना है और थोड़ा सा इसे अपने हथेलियों की मदद से दबाना है। और एक उंगली की सहायता से आपको ऐसे होल कर देना है बीच में और थोड़ा फट जाए तो उसको अपने हाथ से सेट कर देना है। ऐसे ही मैं अपने सारे वड़ों को बना के तैयार कर लूँगी। ये वाला वड़ा मेरा बन के तैयार है। तो अपना एक प्लेट लेते हैं और उसमें अपना वड़े बना के रखते जाते हैं।
इसी प्रोसेस में मैं अपने सारे वड़ों को बना के तैयार कर लेती हूँ। और उसके बाद फिर से मैंने एक लोई लिया है, अपने हाथों की मदद से इसे फ्लैट कर लूँगी थोड़ा सा। और अब मैं जो एकदम छोटी वाली उंगली होती है ना, उससे मैं इसमें होल करूँगी। इससे होल करना है ना, करेंगे तो फटेगा भी नहीं हमारा वड़ा। आप देख सकते हैं, आप चाहें तो किसी पेन की भी मदद से या पेंसिल की मदद से इसमें होल कर सकते हैं। बट मैं छोटी वाली अपने लिटिल फिंगर से होल कर रही हूँ, इससे नहीं फट रहा है फ्रेंड्स हमारा, आप देख सकते हो जैसा कि। इतना ज़्यादा आसान हो गया है अब वड़ा बनाना तो एक बार तो अपने किचन में आप इसे ज़रूर बनाइएगा। किसी भी मेहमान को या पड़ोसी को खिला देंगे तो यकीन मानिए वो बिल्कुल नहीं पकड़ पाएँगे कि आपने इसे पोहे से बनाया है। और ये लगता भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है तो ऐसे मेरे सारे वड़े बन के तैयार हो गए हैं। और उसके बाद यहाँ मैंने लिया एक कढ़ाई, इसमें डाला मैंने सरसों का तेल, इसे मैं आज छानूँगी। तेल एकदम ही प्री हीट होना चाहिए, ठंडा तेल नहीं होना चाहिए तो बिल्कुल हमारा तेज़ गर्म हो चुका था तेल तो इसमें फटाफट से अपने वड़े डालना शुरू करते हैं। तेल में जितने फिट हो पाए उतने ही वड़े आप डालिए, ज़बरदस्ती का वड़ा मत डालिएगा because ये चिपक जाएँगे। तो टोटल मैंने तेल में अपने चार वड़े डाले हैं। थोड़ी देर के बाद मैं इसे पलट लूँगी। कलर आप देख सकते हो एकदम ही थोड़ा सा चेंज हो गया हमारा। इसे पलट पलट के अच्छी तरीके से मुझे सेक लेना है, तल लेना है। आप देख सकते हैं दोनों तरफ़ कितना ज़्यादा प्यारा सा एकदम हमारा कलर आया, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर का। तो गाइज़ यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आइए फटाफट से अपने तेल में से निकाल लेते हैं अपने सर्विंग प्लेट में। इसी स्टेप में मैं अपने सारे वड़े को तल लूँगी। और अब बचे हुए वड़े को भी मैं अपने ऑयल में डाल के उलट पुलट के अच्छी तरीके से तल लूँगी। तो गाइज़ यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा ये नाश्ता हमारा बन के तैयार होता है। आप इसे टोमेटो सॉस के साथ सर्व करिए, ग्रीन चिली चटनी के साथ सर्व करिए, दोनों के साथ ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये वाला भी हमारा तल चुका है तो इसे फटाफट से अपने सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। और एकदम ही आप निकाल के गर्मा गर्म ही सर्व करिए तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। एकदम करारे क्रिस्पी गर्मा गर्म खाने का तो मज़ा ही कुछ और होता है। तो इसे मैंने अपने ऑयल में से निकाल लिया है।
बचे हुए भी मैं ऐसे तल लूँगी। तो लीजिए गाइस, आज का रेसिपी हमारा बनके तैयार है। एकदम ही ज़्यादा यमी सा, टेस्टी सा, क्रिस्पी सा, करारा सा एकदम हमारा आज का नाश्ता बनके तैयार हो गया है। तो आप इसे बच्चों के लंच में भी दे सकते हो, नाश्ते में भी बना सकते हो। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनता है और यमी भी बहुत ही ज़्यादा लगता है। तो मैं चली इसे सर्व करने और मैं इसे टोमेटो सॉस के साथ सर्व कर रही हूँ। आप किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो। तो गाइज़ बाय बाय, फिर मिलते हैं अगली न्यूज़ recipes में। तब तक ले thank you for watching my video. Channel पर नए हो तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करिएगा और प्यारा सा कमेंट भी करके आप मुझे बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। ऐसी easy recipes के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। Bye guys.